नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Oppo A sixteen K versus Moto G seventy one five G का फुल डेप्थ comparison करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो A sixteen K में six point four six inch जबकि G seventy one five G में six point three four inch की लेंथ मिलती है, जो कि A sixteen K से कम है। विड्थ की बात करें तो A sixteen K में two point nine seven inch जबकि G seventy one five G में two point nine one inch की विड्थ मिलती है, जो कि A sixteen K से कम है। बात करें थिकनेस की तो A sixteen K में zero point three one inch जबकि G seventy one five G में zero point three three inch की थिकनेस मिलती है, जो कि A sixteen K से ज़्यादा है। अब बात करते हैं वेट की तो A sixteen K में एक सौ पचहत्तर ग्राम्स जबकि G seventy one five G में एक सौ उन्यासी ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है, जो कि सेम जैसा ही है। तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेयर करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो A sixteen K में I P S L C D जबकि G seventy one five G में A M O L E D की डिस्प्ले मिलती है। एस्पेक्ट रेशियो दोनों फ़ोन में सेम ही बीस रेशियो नौ मिलता है। डिस्प्ले साइज की बात करें तो A sixteen K में six point five two inches जबकि G seventy one five G में six point four inches मिलती है। Display resolution A sixteen K में seven hundred twenty by sixteen hundred और G seventy one five G में ten eighty by two thousand four hundred मिलता है। Screen to body ratio A sixteen K में तिरासी प्रतिशत जबकि G seventy one five G में तिरासी दशमलव एक आठ प्रतिशत मिलता है। बात करें पी पी I density की तो A sixteen K में दो सौ उनहत्तर पिक्सेल प्रति इंच जबकि G seventy one five G में चार सौ ग्यारह पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो A sixteen K में दो कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा और आखिर में ए आई लेंस देखने को मिलता है। और G seventy one five G की बात करें तो इसमें तीन कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि primary camera, ultra wide angle camera और आखिर में मैक्रो कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो A sixteen K में सात डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और G seventy one five G की बात करें तो उसमें नौ डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो दोनों फ़ोन में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि चार डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं।
आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम C P U, G P U, RAM की इंफॉर्मेशन देखते हैं। हार्डवेयर में सबसे पहले सी पी यू, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। जी पी यू की बात करें तो A sixteen K में पावर जी ई आठ तीन दो शून्य जबकि G seventy one five G में अड्रीनो सिक्स हंड्रेड नाइनटीन मिलता है। चिपसेट की बात करें तो A sixteen K में MediaTek Helio G thirty five और G seventy one five G में Qualcomm Snapdragon six hundred ninety five मिलता है। बात करें रैम की तो A sixteen K में तीन गीगाबाइट जबकि G seventy one five G में छह गीगाबाइट रैम मिलती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो A sixteen K में बत्तीस गीगाबाइट जबकि G seventy one five G में एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज मिलती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी की बात करें तो A sixteen K में अप टू वन टेराबाइट जबकि G seventy one five G में नहीं है, है। ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों फ़ोन में एंड्रॉयड we eleven देखने को मिलती है। बैटरी A sixteen K में चार हज़ार दो सौ तीस एम ए एच जबकि G seventy one five G में पाँच हज़ार एम ए एच देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो A sixteen K में तीन कलर्स जबकि G seventy one five G में दो कलर्स ऑप्शन मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो A sixteen K three gigabytes RAM बत्तीस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ दस हज़ार चार सौ नब्बे रुपीस में मिल जाता है। और बात करें G seventy one five G की तो वो छः गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ अठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस में मिलता है। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो Oppo A sixteen K में सात फ़ायदे और दो नुकसान देखने को मिलता है, जबकि बात करें Moto G seventy one five G की तो उसमें आठ फ़ायदे और तीन नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फ़ोन सेम ही है। मेन कैमरा में G seventy one five G आगे है। फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है। परफॉर्मेंस में दोनों फ़ोन सेम ही है। दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Oppo A fifteen है, दूसरा Samsung Galaxy F twelve है, तीसरा Micromax Note one है और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Infinix Hot ten Play है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना।